हेलो फ्रेंट्स आज के वीडियो का जो टॉपिक है या कंटेंट है हमारे वह है कैलकुलेशन ओफ वेट हम इंडस्टी में जब भी किसी कॉंपोनेट या मशीन को प्लान करते हैं तो उसको उसकी कुछ कॉस्त होती है वह कॉस्त हम कई फैक्टर से पर डिपेंड होती है और उ वेट कैसे कैलकुलेट किया जाता है आज अगके वीडियो का टॉपिक यही है हमें ट्रांस्पोटेशन और मैनुफैक्चरिंग दौनों के लिए वेट की ज़रूरत होती है हम किसी भी कॉंपोनेट को वेट निकाल के उसकी मैनुफैक्चरिंग कॉस्त और फर्दर उसकी ट को डिसाइड करते हैं तो हम आज इसी टॉपिक पर बात करने वाले हैं आप हमारे वीडियो के साथ बने रहें यह एक ट्राइंगल है जिसमें एम डी और वी हमने मैंशन किया है यह क्या है आप अगर मास यह वेट डूंडते हैं तो वह दैंसे टेंटू वाल्यूम है और बाकी एक्वेशन्स भी वैसे ही हैं हमें जब भी कोई कॉम्पनेंट का वेट करना है तो यह दो मेंट वक्टर आपके सामने हैं इनके ज़रीद होती है कि उस कॉम्पनेंट का वाल्यूम कितना है और उसके डेंसिटी कितनी है density depend करते हैं उसके MOC पे कि उसका material of construction कैसा है volume depend करता है उसके shape पे और formula भी उस shape के according लगते हैं जैसे आपके सामने जो slide है उसमें एक rectangular component है length into width into height उसका volume calculation करने का formula है इसी तरह से एक cylindrical component है उसका भी formula है volume अगर आपका calculate करना है तो area of base pi r square into height और length उसके जो volume है cubic meter, cubic foot और cubic centimeter है यह हुई volume की बार लेकिन आपको सिर्फ volume से weight नहीं होगा उसके लिए आपको स्वेटल की density चाहिए कुछ major metals हैं जिनके density आपके सामने है जिसमें major जो है वो स्टील, iron, copper, brass और aluminium जिनके हमें frequent जरूरत पड़ती है आज का वीडियो हमने एक cylindrical component को weight calculation के लिए रखा है उसका अगर हमें volume निकालना है component का जो cylindrical है तो area of base pi d square upon 4 और pi r square into h और height तो आज जो हमारा question है कि अगर एक mild steel का cylindrical component है जिसका diameter 20 mm और length 100 mm है तो उसका weight कितना होगा इसी weight को calculate करने के लिए हम जो formula आप से अभी बताया है उसका उपयोग करेंगे और उसमें हम अपने units को कैसे fit करेंगे आपके सामने है ये slide जहाँ पे diameter 20 mm है और height 100 mm है pi d square upon 4 into h ये आपके सामने figure और formula दोनों यहाँ पे हमने उसको solve किया solve करने के बाद में हमारे पास जो digit आया 31400 लेकिन इसकी जो unit है वो cubic mm है इसको meter में convert करते है मीटर में convert करने के बाद में हमारे पास आया 0.0314 अब इसकी unit है cubic meter अब क्योंकि आपके पास volume available है अब इसको आप density से multiply करेंगे तो आपको weight आपके सामने आएगा steel की density आपको chart में बताया वही उसकी से multiply किया 7.9 weight आया 0.248 kilogram तो जो हमारा जो object था जो component था जो 20 mm diameter और जिसकी length 100 mm थी और वो mild steel से बना हुआ था उसका weight है 0.248 kilogram इसी तरह से आपको और कोई weight calculate करना है आप formula यूज करके कर सकते हैं इसी तरह के और कई बहत्पू जानारी चानकारी के लिए आप मेरे चैनल के साथ जुड़े रहें सबस्क्राइब करें इसे और आपके कोई सवाल है आप हमें लिखें हम उसका जवाब देने के लिए अपने आपको त्यार रखते हैं धन्यवाद कि तरह कर दो दो हमें लिए लिए जवाद